धामी सरकार का InvestorsSummit आखिरकार आयोजित होने जा रहा है और आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये पूरे पंडाल लगे हुए हैं और ये पंडाल अब से थोड़ी देर बाद, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी को यहाँ पर आना है, तो आप समझ सकते हैं कि पूरी तरीके से तैयार है। इस पूरे, अ, तमाम लोग यहाँ पर पहुँच रहे हैं और बड़ी संख्या में आप लोगों को देख भी रहे होंगे, लगातार आ रहे हैं। और यहाँ आपको, अ, तमाम बड़े-बड़े कटआउट्स भी दिखाई दे रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी और अगर कहा जाए तो तमाम लोगों के। और इसके अलावा आप दूसरी तरफ देख सकते हैं ये बड़ी संख्या में जो लोग हैं वो लगातार यहाँ पर पहुँच रहे हैं। ये एंट्री वाला इलाका है और यहाँ से ही एंट्री हो रही है। हालांकि जो, अ, जो मेन कार्यक्रम वाला इलाका है वहाँ पर एंट्री बहुत ज़्यादा लोगों की, अ, नहीं है, यानी, अ, कैमरे के साथ तो नहीं है वहाँ पर, अ, लेकिन, अ, जो इन्वेस्टर हैं वो लगातार वहाँ पहुँच रहे हैं। मैं आपको थोड़ा सा और आगे लेके जाना चाहूँगा कि किस तरीके से यहाँ पर, अ, अन्य तमाम चीज़ें की गई हैं। लेकिन कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो बड़ी संख्या में जो लोग हैं वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं। और, अ, जिस तरीके से आपको एफ आर आई दिख रहा है, ये पूरे के पूरे इधर की तरफ को जो है तमाम लोग बैठेंगे, अ, चाहे गोल्ड हो प्लेटिनम हो, उनके अलग-अलग पासेस बनाए गए हैं। और ये जो दूसरी तरफ है यहाँ पर, अ, एक तो जो, अ, यहाँ पर सेक्टोरियल सेशन है वो यहाँ पर आयोजित होंगे और उसके साथ-साथ पवेलियन भी यहाँ पर बनाया गया है जिसमें प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा, अ, जो तमाम योजनाएं हैं उनको देखा जाएगा। जैसे मैं आपको लगातार कह रहा हूँ कि बड़ी संख्या में सरकार ने लगभग 3 लाख करोड़ तक का अभी तक निवेश जो है वो अपने इस, अ, InvestorsSummit के लिए, अ, पाया है। उन, उसमें उन्होंने तमाम एम ओ यू जो हैं वो कराए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है, चाहे एजुकेशन सेक्टर हो या फिर जो तमाम सेक्टर हैं उन पर फोकस सरकार के द्वारा किया गया है। कोशिश सरकार की यही है कि जितने से ज़्यादा से ज़्यादा निवेश हो सके वो कराया जाए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को, अ, रोज़गार मिले, ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को, अ, अ, उत्तराखंड में आने का मौका मिले। और सबसे बड़ी बात यह है जो तमाम उद्योगपति यहाँ पर आ रहे हैं उन तमाम उद्योगपतियों को भी यहाँ पर फील गुड जैसा, अ, कहीं ना कहीं प्रतीत हो, तो साफ तौर पर ये जो InvestorsSummit है वो, अ, आगे जाकर तमाम मील के पत्थर साबित होगा। और कहीं ना कहीं जो सरकार की कोशिश रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को रोज़गार मिले, ज़्यादा से ज़्यादा निवेश जो है वो प्राप्त हो, तो उस पर सरकार जो है वो काफ़ी हद तक, अ, सफल भी साबित हुई है। और उम्मीद सरकार ने यही की है, अब ग्राउंडिंग पर सरकार का फोकस रहेगा। आज और कल का कार्यक्रम होने के बाद सरकार पूरी तरीके से फोकस कर देगी अपने इस ग्राउंडिंग पे। अभी तक 44,000 करोड़ तक की ग्राउंडिंग सरकार के द्वारा की जा चुकी है। उम्मीद की जानी चाहिए ये और आंकड़ा बढ़ेगा और ये लगभग 1 से 2 लाख करोड़ तक पहुंचेगा, तो उत्तराखंड में रोजगार की गंगा तो जरूर बहेगी। अपने सहयोगी आलोक के साथ मैं पंकज पंवार, Bharat Samachar, देहरादून।